Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग सिक्स क्लास को कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास स्टार्ट। ठीक है, सबसे पहले देखेंगे हम लोग इसके चैप्टर। चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी, और वो क्यों है? क्योंकि अगर आप सिलेबस उठा के देखेंगे तो आपको राजस्थान का ज्योग्राफिकल पार्ट, आपको हिस्टोरिकल पार्ट सारा पढ़ना है राजस्थान के संदर्भ में। और 2nd grade का अगर फर्स्ट पेपर g.k का अगर आप उठाएंगे सिलेबस तो उसमें देखेंगे 80 नंबर आपका केवल और केवल राजस्थान का इतिहास और भूगोल ही पूछा जा रहा है। ठीक है, polity भी केवल राजस्थान की। तो इसीलिए मेरा, मेरा आप लोगों से ये कहना है कि 6 से लेकर और 10th तक की कंप्लीट राजस्थान की जो बुक है, जो केवल राजस्थान की है, हमारा राजस्थान जो नई आपकी चल रही है स्कूल्स में, वो आपको बहुत अच्छे से पढ़नी है, याद करनी है। वीडियो को बार-बार देखना है तो आप लोगों को ये चीजें याद हो जाएंगी। अब कई पूछते हैं कि ये याद कैसे होंगी, तो इनको बार-बार पढ़ेंगे तभी याद होंगी। कंसेप्ट क्लियर होंगे तो चीजें बहुत अच्छे से समझ में आएंगी और ये चीजें जल्दी याद हो जाएंगी। तो देखिए, जब आप राजस्थान का इतिहास पढ़ेंगे, राजस्थान का भूगोल पढ़ लेंगे और राजस्थान का ही polity पढ़ लेंगे तो आपके 80 नंबर g.k में 80 नंबर मायने रखता है। बहुत बड़ा पार्ट है राजस्थान का। तो यहाँ आपको राजस्थान का g.k पढ़ना ही होगा और इन बुक्स को पढ़ के ही आप लोग 80 में से मानिए कि आप 78, 79 मार्क्स जो हैं वो ले सकते हैं। लेकिन काम यही करना है कि इनको अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, और क्वेश्चन आंसर की आप परवाह मत करिए, क्वेश्चन आंसर आपको बाद में मिलेंगे, लेकिन सबसे पहले इन चैप्टर को पढ़ना जरूरी है। और जो लोग शॉर्टकट अपनाते हैं, हम सीधे क्वेश्चन आंसर देख लेंगे तो उनको कुछ भी याद नहीं होगा, इसीलिए चैप्टर पढ़ना बहुत जरूरी है। तो देखिए, वन, वन्य जीव एवं संरक्षण, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, कृषि एवं सिंचाई, राजस्थान में कृषि विपणन, राजस्थान में व्यापार, ये सभी चैप्टर जो है वो ज्योग्राफिकल अगर आप पार्ट देखेंगे आपका सिलेबस का तो ये सभी आएंगे और सभी आपको पढ़ने होंगे। यहीं से क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो मैंने लास्ट जितने भी क्वेश्चन पेपर आए हुए हैं 2nd grade के, वहां देखा है कोई भी क्वेश्चन जो है वो इन बुक से बाहर नहीं गया है।
राजस्थान के प्रमुख शासक, आज़ादी का आंदोलन और राजस्थान, आज़ादी से पूर्व राजस्थान में सामाजिक शैक्षणिक सुधार, संविधान निर्माण में राजस्थान का योगदान। अब ये देखिए polity की दृष्टि से ये चैप्टर आपका आ गया नाइन्थ। और परिशिष्ट महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी का तो आपका जो सेकंड पेपर है एसएसटी वालों का, तो वहाँ आपको महात्मा गांधी के संदर्भ में भी पूरा पढ़ना होगा। तो छोटी-छोटी क्लासेस के बाद आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आपको बहुत आसानी होगी। तो पहले के जो पढ़े हुए बच्चे हैं वो सभी जानते हैं कि हम बिल्कुल ज़ीरो से चलते हैं और फिर हम हाई लेवल पर पहुंचते हैं। उसका कारण क्या है कि अगर सीधा आप जंप मार जाएंगे और सीधा आप पढ़ेंगे इलेवन ट्वेल्थ की बुक, तो वहाँ आपको एक बार तो लगेगा हाँ थोड़ा कम पढ़ना है, लेकिन जब चीज़ें ही याद नहीं होंगी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। और आपके एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग है, REET की तरह नहीं होगा कि आप तुक्के मार देंगे। यहाँ तो आपको आएगा तो आप सही कर पाओगे, नहीं आएगा तो आप नहीं कर पाओगे। लेकिन बिल्कुल स्टार्टिंग से ही ये चीज़ लेकर चलनी है कि सही तरीके से हम लोगों को चलना है, याद रखनी है चीज़ों को, ताकि एग्जाम में हम सही आंसर तक पहुंच सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के चैप्टर वन। तो चैप्टर वन है आपका वन, वन्य जीव एवं संरक्षण। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन तो लगभग आता ही आता है। कक्षा में आज एक नए विद्यार्थी का आगमन हुआ। सभी विद्यार्थी उसके बारे में जानने के लिए उत्सुक थे। शिक्षक ने कक्षा में आकर नए विद्यार्थी से उसका नाम पूछा तथा सत्र के मध्य में प्रवेश का कारण पूछा। विद्यार्थी ने बताया, मेरा नाम ईशान है, मेरे पिता वन विभाग में कार्यरत हैं। उनका हाल ही में भरतपुर के भरतपुर से स्थानांतरण इस शहर में हुआ है। वे केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी उद्यान में कार्यरत हैं। तो केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी उद्यान कहाँ है? भरतपुर में है, ठीक है। तो ईशान के पिताजी जो हैं वो यहाँ पर काम करते थे। शिक्षक ने कक्षा में बताया कि इस पक्षी उद्यान में साइबेरियन क्रेन, बगुला, बया, कोयल, बटेर जैसे अनेक पक्षी पाए जाते हैं। तो पक्षी उद्यान है, ठीक है, याद रखना है, पक्षी उद्यान है केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी उद्यान, जहां पर साइबेरियन क्रेन जो है वो आती है। वन्य जीवों एवं पक्षियों के आवास हेतु वन महत्वपूर्ण होते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि वनों का क्या महत्व होता है। वन प्रकृति के द्वारा प्रदत्त अमूल्य उपहार है। पेड़ पौधे हमें शुद्ध हवा देने के साथ वर्षा में भी सहायक करते हैं। पेड़ पौधे वन्य जीवों को आश्रय प्रदान करते हैं। वन प्राकृतिक सुंदरता के साथ ही जलवायु को सम बनाते हैं। वन आजीविका के साधन भी होते हैं। तो कितना सारा काम जो है वो वनों से हमें प्राप्त होता है। देखिए हवा मिल रही है शुद्ध, ठीक है, जिससे कि वर्षा में भी सहयोग होता है, ठीक है। और पेड़ पौधे वन्य जीवों को तो आसरा देते ही हैं, इसके अलावा जलवायु को सम बनाते हैं, आजीविका के साधन भी उपलब्ध कराते हैं, लोगों को रोजगार मिलता है। ध्यान रखें, आपके घर और आसपास का कोई छोटे पेड़ पौधे हों तो उन्हें समय समय पर पानी पिलाएँ, तो ये काम आप लोगों को करना है। वनों का आर्थिक महत्व उनसे प्राप्त होने वाले उत्पादन से होता है। राजस्थान के वनों से इमारती लकड़ी, ईंधन की लकड़ी, तेंदू पत्ता, बांस, गोंद, खस आदि कई प्रकार की औषधियां प्राप्त होती है। तो हालांकि राजस्थान के वन ही नहीं, भारत के वनों से भी ये सभी जितने भी पेड़ हैं, इमारती लकड़ी है, ईंधन की लकड़ी है, तेंदू पत्ता, बांस, गोंद, खस, इनसे औषधियां प्राप्त होती हैं। चलिए, जो चीज नोट करने वाली होगी उसको मैं आप लोगों को बताती जाऊंगी। वनों के प्रकार। अब वनों के कितने प्रकार होते हैं? राजस्थान राज्य के कुल क्षेत्रफल का लगभग दसवां भाग वन क्षेत्र है। राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र उदयपुर तथा उस सबसे कम वन चूरू जिले में है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है कि सबसे ज्यादा वन हमें कहाँ मिलेंगे? राजस्थान के जो दक्षिणी भाग है उदयपुर में, और सबसे कम वन जो है वो चूरू जिले में मिलेंगे। वनों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, आरक्षित वन, सुरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। सबसे पहले है आरक्षित वन। आरक्षित वन कौन से होते हैं, इनकी डेफिनेशन जानना जरूरी है। ये वन सरकारी नियंत्रण में आते हैं, ठीक है, इन पर संपूर्ण नियंत्रण सरकार का होता है। पर्यावरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण इस क्षेत्र में पशु चराना, लकड़ी काटना, इस पर प्रतिबंध होता है। तो सरकार के नियंत्रण में होता है पूरी तरीके से आरक्षित वन। तो यहाँ ना तो पशु चरा सकते हैं और ना ही लकड़ी काट सकते हैं। ये कुल वन क्षेत्र के एक तिहाई से अधिक है, ठीक है। तो ये पूरी डेफिनेशन याद रखनी है कि आरक्षित वन किसे कहते हैं, जो सरकारी नियंत्रण में होंगे वो क्षेत्र, और जहां ना तो पशु चरा पाएंगे और ना ही लकड़ी काट पाएंगे। नेक्स्ट है सुरक्षित वन। ये वन भी सरकारी नियंत्रण में आते हैं, जिस तरीके से आरक्षित वन आते हैं, लेकिन कुछ नियमों के साथ इस क्षेत्र में लकड़ी काटने और पशुओं के चराने की अनुमति दी जाती है। पूरे में नहीं दी जाती है, लेकिन कुछ नियमों के साथ इस क्षेत्र में लकड़ी काटने और पशुओं को चराने की अनुमति दी जाती है। इस प्रकार के वन कुल वन क्षेत्र के आधे से अधिक क्षेत्रफल फैले हुए हैं, ठीक है। तो आरक्षित वन जो कि सरकारी नियंत्रण में आ रहा था, जहां पशु चराने, लकड़ी काटने पर प्रतिबंध था, तो जो जानवर हैं वो एकदम खुले तौर पर यहाँ पर घूमते हैं, सुरक्षा महसूस करते हैं, ठीक है। और सुरक्षित वन क्या होते हैं, ये भी सरकारी नियंत्रण में आते हैं, लेकिन कुछ नियमों के तहत यहाँ पर लकड़ी काट सकते हैं और पशु भी चरा सकते हैं, तो अनुमति लेनी पड़ती है।
तीसरा है अवर्गीकृत वन। अब ये कैसे वन होते हैं? यहाँ पर कोई प्रतिबंध नहीं होता, यहाँ पर पशु चरा सकते हैं, लकड़ी काट सकते हैं, ठीक है, और किसी तरह का सरकारी प्रतिबंध नहीं होता है। तो तीनों ही वनों के प्रकार याद रखने हैं। भौगोलिक दृष्टि से वनों का वर्गीकरण। अरावली पर्वतमाला राजस्थान को दो भागों में बांटती है। धरातलीय स्वरूप, जलवायु, वर्षा की मात्रा, मिट्टियों की भिन्नता वनस्पति को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। तो देखिए इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो धरातलीय स्वरूप है, जैसी बनावट है, वहां की जलवायु है, वर्षा की मात्रा है और मिट्टियों में पाई जाने वाली भिन्नता, तो ये सभी वनस्पति को प्रभावित करने वाले कारक हैं। पूछा जाता है वनस्पति को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, तो धरातलीय स्वरूप है, जलवायु है वहां की, वर्षा की मात्रा है और मिट्टियों की भिन्नता है। राजस्थान में भौगोलिक दृष्टि से तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो देखिए भौगोलिक दृष्टि से कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? तीन प्रकार के। भौगोलिक दृष्टि का मतलब क्या है कि वहां की भौगोलिक स्थिति कैसी है, वहां की जलवायु कैसी है, जो कि हम लोगों ने सिक्स क्लास में पढ़ ली थी, ठीक है। कुछ एरिया शुष्क है, कुछ अर्ध शुष्क है, कुछ नम है, ठीक है। तो इसको भी हमने तीन भागों में बांटा है। सबसे फर्स्ट है उष्ण कटिबंधीय कटीले वन। उष्ण कटिबंधीय कटीले वन, जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है कि वहां का एरिया जो है शुष्क होगा, गर्मी बहुत पड़ती होगी, कटीले वन होंगे, ठीक है। और वो वन कैसे होंगे? ये कटीले वन होंगे, इनकी जड़ें काफी लंबी होंगी। ये वन राजस्थान के शुष्क अर्धशुष्क भाग में पाए जाते हैं। बीकानेर, चूरू, जैसलमेर, बाड़मेर, नागौर, जोधपुर, सीकर, झुंझुनू और जालौर। तो हमें पता है कि शुष्क और अर्धशुष्क भाग अरावली के अगर हम पश्चिमी साइड में देखें तो वो एरिया शुष्क और अर्धशुष्क भाग में आता है। तो बीकानेर, चूरू, जैसलमेर, बाड़मेर, नागौर, जोधपुर, सीकर, झुंझुनू और जालौर, यहाँ पर कटीले वन हमें देखने को मिलते हैं। इन वनों में झाड़ियां, कटीले वृक्ष पाए जाते हैं। मुख्य वृक्ष देखिए रोहिड़ा है, खेजड़ी है, धोकड़ा है, बेर है, बबूल है, कैर है और नीम है। इस मरुस्थलीय वनस्पति को मरुदबिद भी कहा जाता है। तो ये क्या है? ये वृक्ष जो है खेजड़ी का वृक्ष है, जो कि राज्य वृक्ष है। राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी। इन वनों की विशेषताएं क्या होती हैं?
एक तो यहाँ तापमान अधिक होता है, वर्षा कम होती है, जैसा मैंने आपको बताया, और उसका कारण क्या है? अरावली है। इस क्षेत्र में वृक्षों की पत्तियां छोटी होने के कारण वाष्पीकरण कम हो पाता है। पेड़ों की जड़ें गहरी होती हैं, जिनसे ये जमीन के काफी नीचे से पानी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, तब ही ये खड़े रह पाते हैं, नहीं तो वर्षा भी यहाँ पर बहुत कम होती है, टेम्परेचर इतना हाई होता है, ठीक है, और इनकी जड़ें जो हैं इतनी लंबी होती हैं कि ये जमीन के काफी नीचे से पानी प्राप्त कर पाती हैं। खेजड़ी बहुउपयोगी वृक्ष है। खेजड़ी को राजस्थान में कल्प वृक्ष भी कहा जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कल्प वृक्ष जो है वो किसे कहा जाता है, तो खेजड़ी को राजस्थान में कल्प वृक्ष भी कहा जाता है और ये एक राज्य वृक्ष भी है। रोहिड़ा राजस्थान का राज्य पुष्प है, ठीक है, तो ये सभी लाइनें इंपॉर्टेंट हैं। सेवण घास अत्यंत पौष्टिक घास है जो जैसलमेर में पाई जाती है। अब यहाँ से देखिए चार क्वेश्चन निकल के आते हैं। नंबर वन कि राजस्थान में कल्प वृक्ष किसे कहा जाता है? खेजड़ी को। नंबर टू, खेजड़ी राज्य वृक्ष है। नंबर थ्री, रोहिड़ा जो है वो राजस्थान का राज्य पुष्प है। और नंबर फोर क्वेश्चन है कि जो घास है सेवड़ घास, ये कहाँ पाई जाती है? जैसलमेर में पाई जाती है। तो ये देखिए ये क्या है, केसरिया कलर का, लाल कलर का जो भी आपको दिखाई दे रहा है, राज्य पुष्प है रोहिड़ा। नेक्स्ट है उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन। तो नाम से ही पता लग रहा है कि यहाँ पर भी उष्ण यानी गर्मी होगी, शुष्क होगा, ठीक है, और पतझड़ यानी अपने पत्ते झाड़ देते हैं, ऐसे वन। इन वनों को हम मानसूनी वन भी कहते हैं। ऐसे वन मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारां, झालावाड़, अलवर, अजमेर, जयपुर, सवाई माधोपुर, करौली, बूंदी एवं टोंक जिलों में पाए जाते हैं। इन वनों में सागवान, बरगद, तेंदू, सालर, महुआ, गूलर, धोक, ढाक, साल, सीताफल, बांस, आंवला, आम, नीम, शीशम, ये सभी वृक्ष पाए जाते हैं। ठीक है, तो याद रखना है कि मानसूनी वनों में कौन से वन आएंगे? सागवान, बरगद, तेंदू, सालर, महुआ, गूलर, धोक, ढाक, साल, सीताफल, बांस, आंवला, आम, नीम, शीशम आदि। इन वनों की अधिकांश लकड़ियां मजबूत होती हैं। इन वनों के पेड़ ग्रीष्म काल में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। तीसरा है अर्ध उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। ये सदाबहार वन होते हैं, हमेशा सालों साल बने रहते हैं। उच्च स्थान जो होते हैं वहां पर ये पाए जाते हैं।
ये वन सदैव हरे भरे दिखते हैं, इसलिए इन्हें सदाबहार वन कहते हैं। आबू पर्वतीय क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। ये वन पहाड़ी के ऊंचाई वाले भागों में पाए जाते हैं। ठीक है, याद रखना है, सदाबहार वन कहाँ मिलेंगे? पहाड़ी के ऊंचाई वाले भागों में मिलेंगे, जहाँ वर्षा जो है वो इनको पर्याप्त मात्रा में मिल पाए। इन वनों में मुख्यतः आम, बांस, सागवान आदि वृक्ष पाए जाते हैं। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से दिखाया हुआ है वन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं राष्ट्रीय उद्यान। राष्ट्रीय उद्यान वन वन्य जीव अभ्यारण्य और संरक्षित क्षेत्र हमारी प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्य जीवों को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाते हैं। किस लिए बनाए जाते हैं? राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य ये किस लिए बनते हैं? ताकि प्राकृतिक वनस्पति और जो जीव हैं वन्य जीव उनको सुरक्षा मिल सके। राजस्थान में तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं, याद रखना है तीनों राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। सबसे नंबर वन पर है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य भरतपुर जिले में है। तो स्टार्टिंग में ही हमने ये पढ़ लिया था कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए है? पक्षियों के लिए, ठीक है। ये भरतपुर में है। यहाँ साइबेरियन क्रेन बहुत बार पूछा गया है, साइबेरियन क्रेन जो है कहाँ पाई जाती है, कौन से राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाती है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में। बगुले, बया, कोयल, बटेर आदि पक्षी पाए जाते हैं। तो इनके बारे में ज्यादातर नहीं पूछता है एग्जामिनर, साइबेरियन क्रेन के बारे में पूछता है। नेक्स्ट है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। यह सवाई माधोपुर जिले में है। यहाँ बाघ, भालू, चीतल, सांबर, नीलगाय, मगरमच्छ आदि पाए जाते हैं। यह राष्ट्रीय उद्यान भारतीय बाघ के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो बाघ के लिए प्रसिद्ध है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। तो हम आगे चल के पढ़ेंगे कि बाघ संरक्षण जो योजनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो वो भी तीन हैं, ठीक है, रणथंभौर, मुकुंदरा हिल्स और तीसरा सरिस्का, ठीक है, जो बाघों को संरक्षण देती हैं। और राष्ट्रीय उद्यान भी तीन हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं और तीन ही बाघ संरक्षण परियोजनाएं हैं। थर्ड नंबर पर है मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। यह कोटा और चित्तौड़गढ़ में रावतभाटा जिले में फैला हुआ है। यहाँ बाघ, रीछ, जरख, गीदड़, भेड़िया, सांभर, चीतल, नीलगाय, चिंकारा, सियार आदि वन पाए जाते हैं। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा राष्ट्रीय उद्यान में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों के लिए। तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो भरतपुर जिले में है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर जिले में है और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान जो कि कोटा चित्तौड़गढ़ में है। और रणथंभौर और मुकुंदरा हिल्स जो कि बाघ के लिए प्रसिद्ध है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि साइबेरियन क्रेन के लिए प्रमुख है।
वन्य जीव अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य यानी कि जहां पर जो वन्य जीव हैं खुले आराम से घूम सके। अभ्यारण्य का अर्थ है अभय अरण्य यानी भय मुक्त वन, अर्थात ऐसा वन जहां वन जीव सुरक्षित घूम सकें। इसी उद्देश्य के लिए सरकार द्वारा वन क्षेत्र को संरक्षित किया जाता है। राजस्थान में कई वन जीव अभ्यारण्य हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख वन जीव अभ्यारण्य तालिका 1.1 में दर्शाए गए हैं। अब ये तालिका आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ये वन्य जीव जो हैं वो सभी याद नहीं रखने हैं, लेकिन जो मैंने अंडरलाइन किए हैं वो तो आपको याद ही रखने होंगे, ठीक है। तो आप बड़ी क्लासेस पढ़ोगे तब भी आपको ये चीजें देखने को मिलेंगी। तो देखिए अभ्यारण्य का नाम है राष्ट्रीय मरु उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य। ये कहाँ है? तो नाम से ही पता लग रहा है मरु उद्यान। मरु उद्यान तो मरु भूमि जो है वो कहाँ है? जैसलमेर साइड में है, तो जैसलमेर और बाड़मेर जिले में। और यहाँ पर गोडावन जो राज्य पक्षी है वह आपको मिलेगा, ठीक है। सेकंड नंबर पर केला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? सवाई माधोपुर और करौली में। नेक्स्ट देखिए थर्ड नंबर पर कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, ये है राजसमंद, पाली और उदयपुर में। फुलबारी की नाल जीव अभ्यारण्य जो है यह उदयपुर में है। सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? अलवर में, और ये बाघ के लिए प्रसिद्ध है जो कि मैंने आपको बताई थी। टॉडगल रावली वन्य, ठीक है, कर्नल टॉड के नाम से रखा गया, यह राजसमंद, अजमेर और पाली जिले में है। सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य यह प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर जिले में है। और देखिए सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है। माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य सिरोही में है, यहाँ पर आपको जंगली मुर्गा देखने को मिलेगा। रामगढ़ विषधारी वन्य जीव बूंदी जिले में है और नाम से ही पता लग रहा है विषधारी सांप के लिए। जमुआ रामगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जयपुर जिले में है। और लास्ट राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल, यहाँ पर घड़ियाल मिलेंगे आपको। और कोटा, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर जिले में चंबल नदी के सहारे, ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध है? घड़ियालों के लिए प्रसिद्ध है। तो ये कुछ एक नाम है जो कि आपको पढ़ने पर ही याद हो जाएंगे। सबसे पहले तो आपको चीजें याद रखनी है कि ये अभ्यारण्य कौन से जिले में है। राष्ट्रीय मरु उद्यान जो है वह नाम से ही पता लग रहा है, मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर में। केला देवी आपको पता है कि केला देवी कहाँ है? करौली में, सवाई माधोपुर में।
कुंभलगढ़ वन्य जीव राजसमंद, ये आपको याद रहेगा, राजसमंद उदयपुर पाली में। फुलवारी की नाल आप याद रखिएगा, दो तीन बार बोलिएगा, फुलवारी की नाल उदयपुर जिले में। सरिस्का वन सभी जानते हैं अलवर में बाघ के लिए प्रसिद्ध। और टॉडगढ़ रावली वन्य राजसमंद अजमेर पाली में। सीता माता वन्य जीव उड़न गिलहरी के लिए प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर में। इसके अलावा माउंट आबू याद रहेगा सिरोही जिले में है जंगली मुर्गे के लिए। रामगढ़ विषधारी वन्य जीव विषधारी सांप के लिए प्रसिद्ध बूंदी जिले में। और जमुआ रामगढ़, जमुआ रामगढ़ आपको पता है जयपुर जिले में है। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल कोटा, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर में, तो घड़ियाल के लिए ही जाना जाता है। ठीक है, चलिए इसको आप दो तीन बार याद रखेंगे, याद हो जाएगा। तो इसी को इन्होंने मैप के द्वारा दर्शाया गया है कि ताल छापर कहाँ है, चूरू जिले में है। मरु राष्ट्रीय उद्यान देखिए यहाँ हमने जैसलमेर बाड़मेर देखा था, सरिस्का हमने देखा, बाघ के लिए है, कहाँ पर है ये है, अलवर में है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर में हमने देखा था। ठीक है, उसके बाद यहीं पर बंद बारेठा, ठीक है, केसर बाग और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर है। ठीक है, जमवा रामगढ़, रामगढ़ विषधारी, ठीक है, अभी हमने देखा था इसे, बूंदी जिले में है। ठीक है, इसका दर्रा कोटा में, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान। तो देखिए तीन राष्ट्रीय उद्यान देखे, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर में और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कोटा बूंदी के पास। ठीक है, तो इस तरीके से यदि आप पहले ये देख लेते मैप तो आप ये सोचते कि पता नहीं इतना सारा कहाँ से याद करना पड़ेगा, लेकिन चीजें जो हैं वो आपने एक बार देख ली और मैंने आपको दो बार वो चीजें बता दी, तो आपको अब ये चीजें याद रहेंगी। और आप लोग बिल्कुल भी घबराइए मत, ये जितना भी आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये अभी आगे आपको जिलों के साथ देखने को मिलेगा। ठीक है, इनके अतिरिक्त राजस्थान में जवाहर सागर अभ्यारण्य कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, बंद बारेठा वन्यजीव अभ्यारण्य भरतपुर में, ठीक है, भैंसरोडगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, बस्सी वन्यजीव अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ में, ये जो भी मैप में दिखाई दे रहा था तो वो जिलों के साथ आपको यहाँ देखने को मिलेगा और ये सभी आपको लर्न करने हैं। सवाई मानसिंह वन्यजीव अभ्यारण्य, सवाई माधोपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, सवाई माधोपुर में वन बिहार वन्यजीव अभ्यारण्य, रामसागर वन्यजीव अभ्यारण्य, केसरबाग वन्यजीव अभ्यारण्य धौलपुर, जयसमंद वन्यजीव अभ्यारण्य, सज्जनगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य उदयपुर, नाग नाहरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य जयपुर, शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य बारां और ताल छापर वन्यजीव अभ्यारण्य चूरू में स्थित है।
ये देखिए राज्य पशु चिंकारा है और ये राज्य पशु ऊंट है। अब आप कहेंगे ये दोनों ही क्यों है राज्य पशु? ये वन्य जीव है, ठीक है, और यह पालतू पशु है ऊंट। दोनों ही राज्य पशु की श्रेणी में आएंगे। तो एग्जाम में अगर पूछा जाएगा कि राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है, ऑप्शन में या तो चिंकारा होगा या ऊंट होगा, ठीक है, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। ज्यादातर एग्जामिनर यही पूछता है चिंकारा के बारे में, लेकिन पालतू एग्जामिनर का मूड पे डिपेंड करता है कि चिंकारा ना हो और वहां ऊंट दे दिया जाए तो आप परेशान नहीं होंगे कि हमने तो राज्य पशु पढ़ा था चिंकारा, ऊंट तो पढ़ा ही नहीं। लेकिन अगर पालतू पशुओं के रूप में देखा जाए तो ऊंट राज्य पशु है। राजस्थान में रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स बाघ संरक्षण परियोजनाएं हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा हिल्स बाघ संरक्षण परियोजनाएं हैं। तो ये भी तीन है बाघ संरक्षण परियोजनाएं। और हमने जो ऊपर पढ़ा था वो हमने राष्ट्रीय उद्यान पढ़े थे तीन, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। तीन ही राष्ट्रीय उद्यान है और तीन ही बाघ संरक्षण परियोजनाएं हैं। तथा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान एवं सांबर झील वेटलैंड यानी नम भूमि स्थल है जहां प्रवासी पक्षी आते हैं। वन्य जीव श्रेणी में चिंकारा और पालतू श्रेणी में ऊंट राज्य पशु है, जिसको हमने अभी पढ़ लिया है। नेक्स्ट देखिए, ये चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वन संरक्षण, राष्ट्रीय वन नीति वर्ष उन्नीस सौ बावन जो कि उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित हुई, इसके अनुसार कुल भूभाग का लगभग 33% वन क्षेत्र होना चाहिए, जो कि अब कितना है, 10% ही है। राजस्थान राज्य की वन नीति 2010 में राज्य के संपूर्ण भूभाग के 20% को वृक्षा आच्छादित करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है, लक्ष्य रखा गया है। 33% वन क्षेत्र होना चाहिए, 20% को वृक्षादित करने का लक्ष्य रखा गया है ताकि पारिस्थितिक एवं पर्यावरण संतुलन बना बने रहने के लिए प्रदेशवासियों के सामाजिक आर्थिक उत्थान के लक्ष्यों की प्राप्ति भी हो सके। लेकिन राजस्थान में अभी कितना है वन क्षेत्र, लगभग 10% ही है। वनों की अंधाधुंध कटाई एवं जागरूकता के अभाव के कारण राजस्थान में आरक्षित वन का क्षेत्रफल समय के साथ कम हुआ है। राजस्थान में वनों का विस्तार एवं संरक्षण प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है, दायित्व है। वन संरक्षण के उद्देश्य से राज्य सरकार अनेक संस्थाओं द्वारा जनमानस में जागरूकता हेतु अभियान चलाए गए हैं। वनों की लकड़ी काटने पर पाबंदी लगाई गई है। वृक्षारोपण, चारागाह विकास और सामाजिक वानिकी के कार्य भी किए गए हैं। अब आती है आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट लाइन। जोधपुर में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, जिसे काजरी भी बोलते हैं, एवं शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जिसे आफरी स्थित है। कहाँ पर है? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान और शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है। या पूछा जाएगा काजरी और आफरी कहाँ है? जोधपुर में है। इस संस्थान का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वनों एवं वन्य जीवों के विकास हेतु अनुसंधान करना। ठीक है, पूछा जा सकता है कि काजरी और आफरी का उद्देश्य क्या है, तो जो शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र में जो वन है और उसके साथ वन्य जीव हैं, इनके विकास हेतु अनुसंधान करना। अब इस बॉक्स में यह भी जाने, राजस्थान के जोधपुर जिले के खेजड़ली गांव में ठेकेदारों द्वारा वृक्षों को काटा जा रहा था। इन्हें बचाने के लिए इन्हें बचाने के लिए उस क्षेत्र के लोगों ने विरोध किया, जहां मेन नाम किसका आता है? अमृता देवी का आता है। इनके नेतृत्व में 1730 ईस्वी में तीन स्त्री पुरुषों ने वनों को बचाने के लिए वृक्षों से लिपट कर बलिदान दिया था। अमृता देवी की स्मृति में यहाँ एक मृग उपवन भी स्थापित किया गया है। कहाँ पर? जोधपुर में। प्रतिवर्ष भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की दशमी को यहाँ विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला लगता है। कई बार एग्जामों में पूछा गया है, विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला जो है वह कहाँ लगता है? खेजड़ली गांव जोधपुर में लगता है। यहाँ मृग उपवन भी अमृता देवी के नाम पर स्थापित किया गया है। कब हुआ था यह? 1730 ईस्वी में। कितने लोग मारे गए थे इसमें? तीन लोग मारे गए थे, ठीक है। और भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष की दशमी को तेजा जी का भी मेला लगता है, जो कि आपको लास्ट क्लास में पढ़ा चुके हैं। तो इस तरीके से चैप्टर हुआ कंप्लीट। इस चैप्टर में बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, आप लोग इग्नोर ना करिएगा। एग्जाम में हर बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, चाहे आप REET का एग्जाम ले लो, आप 2nd grade का, 1st grade का, आरएएस का, इस चैप्टर में से क्वेश्चन 101% आता है। वाष्पीकरण का अर्थ है तापमान अधिक होने पर जल का भाप बनकर उड़ जाना। अभ्यारण्य का अर्थ क्या है? पशु पक्षी विहार हेतु संरक्षित वन क्षेत्र, जहां पर बिना घबराए डरे जानवर घूम सकें। सदाबहार वन जो कि सदा हरे भरे रहते हैं। चलिए अब अभ्यास प्रश्न करते हैं, जिससे ये पता लगेगा कि चैप्टर में चीजें कितनी समझ में आई और कितने आंसर हम सही कर पा रहे हैं। राजस्थान का राज्य पक्षी है मोर, गोडावण, तोता या कबूतर। तो हमने पढ़ा था गोडावण राज्य पक्षी है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? करौली में, उदयपुर में, श्री गंगानगर में या माउंट आबू में? तो बताओ हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था माउंट आबू।
क्योंकि पर्वतीय क्षेत्रों पर या अधिक ऊंचाई पर पहाड़ी इलाकों में सदाबहार वन पाए जाते हैं। मिलान कीजिए सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य, तो आप किससे मिलान करेंगे? यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था कि सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य में उड़न गिलहरी मिलेगी। राष्ट्रीय मरु उद्यान, मरु यानी जैसलमेर साइड में वन्य जीव अभ्यारण्य, यहाँ हमने क्या पढ़ा था? तो ये मिलान किससे होगा? गोडावण। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, तो बाघ संरक्षण के लिए यहाँ पर बाघ आएगा। और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, जहाँ पर क्या मिलेंगी? भरतपुर में साइबेरियन क्रेन, ठीक है, जिसे सारस भी कहते हैं। तो ये मिलान हुआ। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखिए। तो उन तीनों के नाम आपको लिखने हैं। राजस्थान के किन्हीं चार वन्य जीव अभ्यारण्य के नाम लिखिए। तो हमने ग्यारह लगभग पढ़े थे, तो उनमें से चार के नाम आप लोग लिखिएगा, ठीक है, ये काम आपका है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसको आपको दो तीन बार वीडियो को देखना है, सुनना है, जिससे कि आपको चीजें याद हो सके, आपका ही फायदा होगा इससे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर सेकंड के साथ। Thank you.